मान लेते हैं हमें एक फ़ंक्शन दिया हुआ है एफ़ एक्स, ये है log of natural log of square root of x, और मैं चाहता हूँ एक बार तुम वीडियो पॉज करके इसे डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश करो। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि x सिर्फ स्क्वायर रूट से बात नहीं कर रहा, ये लॉग से भी बात कर रहा है। और जब भी एक से ज़्यादा फंक्शन हो तो हम chain rule यूज़ कर सकते हैं। और chain rule यूज़ करने के लिए हमें ये देखना होता है कि x कब किस फंक्शन से बात कर रहा है। अगर मैं x को पकड़ने की कोशिश करूं तो x सबसे पहले स्क्वायर रूट से बात करता है। पहले x जाता है स्क्वायर रूट के पास, यहाँ मैं लिखता हूँ स्क्वायर रूट और ये बन जाता है स्क्वायर रूट ऑफ x। अब ये square root of x log के पास जाता है, ये जाता है लॉग के पास और ये बन जाता है log of square root of x। और chain rule कहता है कि अगर तुम्हें log of square root of x इसकी differentiation करनी है, इसकी differentiation करनी है विद रिस्पेक्ट टू x, तो तुम एक एक स्टेप करके कर सकते हो। पहला step log of square root of x इसकी differentiation with respect to square root of x, और दूसरा step square root of x की differentiation with respect to x। इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो भी आंसर सेम आएगा। अगर मैं इस स्टेप की बात करूं तो मुझे निकालना है differentiation of log of square root of x with respect to square root of x, d square root of x। तो log of apple होता तो इसकी वैल्यू हो जाती वन अपॉन एप्पल, यहाँ लिख ही लेते हैं। अगर हम थोड़ी देर के लिए थोड़ी देर के लिए स्क्वायर रूट को स्क्वायर रूट ऑफ x को एप्पल माने तो ये लिखा हुआ है लॉग ऑफ एप्पल, इसका differentiation with respect to d apple with respect to apple. तो लॉग ऑफ x होता तो वन बाय एक्स आता, लॉग ऑफ एप्पल है तो वन बाय एप्पल आएगा। और अगर ये लॉजिक सही है तो एप्पल की जगह अगर मैं स्क्वायर रूट ऑफ एक्स डालूंगा तो यहाँ पर ये one upon square root of x आ जाएगा। वैसे ही अगर मैं दूसरा स्टेप देखूं तो ये लिखा हुआ है d of square root of x with respect to x। यहाँ पर मैं पावर रूल लगा सकता हूँ। यह है x की पावर वन बाई टू, differentiation के बाद हाफ ये जो पावर है ये नीचे आ जाएगी। इसका अगर मैं differentiation करता हूँ तो हाफ पावर नीचे आ जाएगी, x की पावर हाफ माइनस वन यानी कि माइनस हाफ, और इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करूँ तो x नीचे आ जाएगा, ये आ जाएगा वन, x की पावर हाफ यानी कि स्क्वायर रूट ऑफ x, तो one by two square root of x, ये मेरे इस स्टेप का आंसर है, one by two square root of x। इन दोनों को अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे एफ डैश एक्स मिल जाएगा। अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो ये चीज़ इससे कैंसिल हो जाएगी और मेरे पास बचेगा मेरे पास बचेगा d log of square root of x upon upon d x और इसकी वैल्यू हो जाएगी one by square root of x multiplied by one by two square root of x और इन दोनों स्क्वायर रूट ऑफ एक्स को हम मल्टीप्लाई करके एक्स लिख सकते हैं तो ये हो जाएगा वन अपॉन टू एक्स। तो यानी कि एफ डैश एक्स अगर मैं यहाँ पर लिखूं तो एफ डैश एक्स ये बराबर है वन अपॉन टू एक्स के। अब हमने chain rule तो यूज़ कर लिया, लेकिन यहाँ पर मैं एक मेथड और बताना चाहता हूँ। अगर हम लॉग की कुछ प्रॉपर्टीज यूज़ करने की कोशिश करें तो हम एफ एक्स को पहले ही सिंप्लीफाई कर सकते हैं। एफ एक्स हमारा लिखा हुआ है log of square root of x, और स्क्वायर रूट ऑफ एक्स होता है, स्क्वायर रूट ऑफ एक्स होता है एक्स की पावर हाफ, और लॉग की एक प्रॉपर्टी कहती है कि अगर ये एक्स की पावर हाफ है तो इस हाफ को मैं यहाँ पर ये नीचे उतार सकता हूँ, यानी कि इसी एफ एक्स को मैं लिख सकता हूँ half multiplied by log of x. तो अब मेरा एफ एक्स काफ़ी सिंपल दिख रहा है। इसको अगर मैं डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश करूं, यहाँ पर अगर मैं एफ डैश एक्स निकालूं तो ये हाफ तो ऐसा ही रहेगा, मल्टीप्लाइड बाय लॉग एक्स की differentiation होती है वन बाय एक्स, तो ये वन बाय एक्स हो जाएगा और इसका answer one upon two x आ जाएगा। तो ज़रूरी नहीं है कि हर क्वेश्चन में तुम्हें chain rule लगाना हो। कुछ क्वेश्चंस में ऐसा भी होता है कि हमें हमारे जान पहचान के फंक्शंस मिल जाते हैं, और अगर हमारी जान पहचान थोड़ी सी अच्छी है तो वो हमें क्वेश्चन सॉल्व करने का कोई ना कोई आसान रास्ता ज़रूर दिखाएंगे।